Welcome to my channel. देखिए ये जो मैंने हाफ बाजू की स्वेटर बनाई थी तीन से चार साल के बच्चे के लिए, आज मैं इसका गला बनाना बताऊंगी, वी गला। ये देखिए इसको हम इस तरह से कर लेंगे। ये देखिएगा वी गले के सबसे पहले तो हम फंदे उठाएंगे। ये देखिएगा तो यहाँ से हम फंदे उठाना शुरू करेंगे। ये हमारा सीधी साइड से है, तो इसको बनाने के लिए ये देखिए हमने चार ये गले वाली सिलाइयाँ ले ली हैं। ये देखिए इस तरह से ये हमारी दस नंबर की हैं। तो चलिए हम सबसे पहले तो फंदे उठाना शुरू करेंगे। तो ये देखिए यहाँ से किनारे से हम यहाँ से फंदे उठाना शुरू करेंगे। तो ये देखिए ये जो हमारा जोड़ है कंधे का, हम इसके बिल्कुल बीच से यहाँ से फंदे उठाना शुरू करेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से हम फंदे उठा लेंगे। तो ये एक, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, ये देखिए उन्नीस, ये बीस। तो ये देखिए हमने यहाँ से लेकर और यहाँ तक हमने बीस फंदे उठा लिए हैं। इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस और ये पैंतीस। तो ये देखिए यहाँ से और यहाँ तक हमारे पैंतीस फंदे हो चुके हैं। छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस और ये चालीस। ये देखिए चालीस, इकतालीस, बयालीस, तैतालीस, चवालीस, पैंतालीस और ये छियालीस। तो हमारे छियालीस फंदे हमने यहाँ से यहाँ तक के उठा दिए हैं। हम यहाँ पे पचास फंदे करेंगे, वो हम अगली सिलाई में आएंगे तब हम यहाँ पे पचास फंदे अपने पूरे कर लेंगे। तो ये देखिए जो ये बीच वाला फंदा है इसको हम इस तरह से सिलाई के अंदर ले लेंगे। अब हमने दूसरी सिलाई लेनी है और ये हमने इस साइड से ये यहाँ से लेकर और यहाँ तक भी हमने पचास फंदे कर लिए हैं। तो हमने साइडों के पचास पचास फंदे उठाने हैं। ये देखिए इस तरह से ही उठाएंगे हम फंदे। ये देखिए इस तरह से। तो जैसे हमने इधर उठाए हैं सेम इसी तरह से हम किनारे किनारे पर से अपने पचास फंदे पूरे कर लेंगे। अगर एक दो फंदा दो तीन फंदे हमारे बचते हैं तो जो हम अगली सिलाई बनाएंगे, जो हम बॉर्डर स्टार्ट करते हुए आएंगे, उसमें हम ये कंप्लीट कर लेंगे। तो ये मैं उठा लेती हूँ, फिर मैं आगे आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए हमने इस साइड के फंदे उठा लिए हैं। तो ये हमारे पूरे पचास फंदे उठ गए हैं। इधर हमने चार फंदे और उठाने हैं। तो ये देखिए अब यहाँ से हम बॉर्डर बनाना स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से बॉर्डर बनाएंगे हम। पहला फंदा इस तरह से हम उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। तो ये हम उल्टा और सीधे का ये बॉर्डर बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से बनाना हमने। तो ये हमारे गले की पहली सिलाई है बॉर्डर वाली। ये देखिए इस तरह से बनाते हुए हमने इस सिलाई को कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए पहली सिलाई हमने कंप्लीट कर दी है। अब हम इस साइड की पहली सिलाई बनाएंगे। तो ये देखिए ये हमने सीधा फंदा छोड़ा इधर, तो यहाँ हम उल्टे से स्टार्ट करेंगे। तो पहला फंदा हम उल्टा बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ से हम थोड़ा सा टाइट कर लेंगे ताकि यहाँ हमारी कोई झोल ना आए। ये देखिए धागा पीछे करेंगे और ये हम सीधा बना लेंगे। तो बनाना हमने इसी तरह से है, एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा। अब हमने इस साइड में चार फंदे बढ़ाने भी हैं, तो जहाँ पे हमें गैप लगेगा हम वहाँ से एक फंदा उठा लेंगे। जैसे हमने यहाँ पे गैप लगा है तो हम यहाँ से ही देखिए इस तरह से फंदा उठा लेंगे। ये हमारा एक फंदा बढ़ गया है। अब हमने तीन फंदे और बढ़ाने हैं। ये देखिए इस तरह से बनाते हुए और साथ के साथ हम तीन फंदे और बनाएंगे और इस सिलाई को हम इसी तरह से कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए यहाँ से भी हम एक फंदा उठा लेंगे। तो ये हमारे दो फंदे बढ़ गए हैं। इस तरह से बनाते हुए दो फंदे और हम अपने बढ़ाएंगे। ये देखिए एक फंदा हम यहाँ से बढ़ा लेंगे तो ये हमारे तीन फंदे बढ़ गए हैं। तो एक फंदा और हमने यहाँ पे बढ़ाना है तो हमारे दोनों साइड के ये पचास पचास फंदे हो जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ से हम एक फंदा बढ़ा लेंगे तो ये हमारे चार फंदे पूरे हो चुके हैं, यानी कि टोटल के हमारे दोनों साइडों में पचास पचास फंदे हो गए हैं। तो ये मैं पूरी सिलाई जो है सीधा और उल्टा बनाते हुए मैं यहाँ तक आ जाती हूँ, फिर मैं यहाँ आपको यहाँ पे घटाई करना बताऊँगी। तो ये देखिए हम लास्ट में आ गए हैं और एक फंदा हमने इस सिलाई का, इस वाली सिलाई का रख लिया है। तो इस तरह से हम इसको लेके आएंगे। ये देखिए तो ये जो हमारा पिन वाला फंदा है, ये देखिए इसको हम इस तरह से, ये देखिए पिन वाले फंदे को इस तरह से हम आगे लेके आएंगे। ये देखिएगा इस तरह से पिन को हम उतार देंगे, इसको हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए पिन को हमने निकाल दिया है, तो ये वाला फंदा हमारा पिन वाला है। तो ये देखिए अब हम क्या करेंगे, एक हम इस सिलाई का फंदा लेंगे और एक इस सिलाई का फंदा ले लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको इस तरह से सिलाई में निकाल लेंगे। ये देखिए और इस सिलाई में हम डाल लेंगे। अब धागे को हम पीछे कर लेंगे और ये देखिए जो हमारा पिन वाला फंदा है ये हमारा बीच में रहेगा। एक हम इधर का फंदा उठाएंगे और एक हम इस वाली सिलाई का ले लेंगे, यानी दोनों सिलाइयों का हमने एक एक फंदा ले लिया है और बीच में हमारा ये जो पिन वाला फंदा था ये वाला रख लिया हमने। ये देखिएगा अब हम इन दोनों फंदों में से इस तरह से सिलाई निकालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। अब ये देखिए तीनों फंदे हमने निकाल दिए हैं। जो ये पिन वाला फंदा है इसको हम उठा लेंगे इस तरह से, ये देखिए, और ये वाला फंदा अब हम इसमें डाल लेंगे और जो ये पिन वाला फंदा था ये हम इसके ऊपर से इस तरह से गिरा देंगे।
ये देखिए इस तरह से बनाना हमने, ये देखिएगा। तो अब हमारी यहाँ पे एक फली बनती नज़र आ जाएगी। आगे हमने एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा ही बनाना है, जैसे हमने बॉर्डर बनाते हैं। तो ये हमारी गले की पहली सिलाई है। तो इस तरह से ही बॉर्डर बनाते हुए हम, बॉर्डर की सिलाई बनाते हुए हम इस सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे, पहली सिलाई को। तो मैं ये यहाँ तक बना कर ले आती हूँ। इसी तरह से आप भी बना लीजिए, एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा, और इस सिलाई को कंप्लीट कर लीजिए। तो ये देखिए हमारी तीनों साइड से एक सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ से सामने स्टार्ट किया था, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक, फिर हमने यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ पे हमने तीन फंदों का एक किया, फिर यहाँ से हमने यहाँ तक बनाया। तो यहाँ पे आके हमारी एक सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब आ गए हम अपनी दूसरी सिलाई पे। तो ये देखिए अब हमें दिखने लग जाता है, पहचान हो जाती है। ये देखिए कि हमारा फंदा सीधा है या उल्टा है। तो ये हमारा फंदा उल्टा है, तो इस तरह से हम बना लेंगे। धागा पीछे करेंगे और एक फंदा ये सीधा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा। तो उल्टा और सीधा बनाते हुए हम इस सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारी दूसरी सिलाई है। तो ये देखिए एक साइड से हमारी ये दूसरी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब हम आ गए हैं दूसरी साइड में। तो ये हमारा फंदा सीधा है, उल्टा है, तो इसको हम उल्टा बना लेंगे। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। इसी तरह से हम बॉर्डर बनाते हुए इस सिलाई को लास्ट तक, यहाँ तक एक फंदा रहने तक बना लेंगे। तो इसी तरह से आप भी अपनी सिलाई को कंप्लीट कर लीजिए। उल्टे सीधे का बॉर्डर बनाते हुए देखिए इस तरह से। तो ये देखिए हम इस सिलाई को कंप्लीट करते हुए यहाँ तक आ गए हैं, जो हमारा फली वाला फंदा है। तो ये देखिए एक फंदा हमने यहाँ पे रख लिया है, वो हम इस सिलाई में इस तरह से लेंगे। और पीछे की साइड से ये देखिए ये हमारा बीच वाला फंदा जो है ये हमारा फली का है, और एक हम इस साइड का लेंगे और एक हम इस सिलाई का लेंगे। ये देखिए दोनों फंदों में से हम इस तरह से सिलाई डालेंगे और इस तरह से एक फंदा बना लेंगे।
तीनों फंदों को इस तरह से उतारेंगे और बीच वाला फंदा जो है इसको हम उठा लेंगे। अब ये वाला फंदा उठाएंगे, इसके ऊपर से इस तरह से गिरा देंगे। ये देखिए इस तरह से हमारा ये, ये देखिए इस तरह से हमारी ये मोटी सी फली बनती नज़र आ जाएगी। अब आगे हमें जैसा फंदा दिखता है वैसे ही बनाना है। तो ये हमारा उल्टा फंदा है तो इसको हमने उल्टा बनाना है, फिर सीधा, फिर उल्टा। तो ये हमने दूसरी सिलाई ये इसी तरह से कंप्लीट कर लेनी है बॉर्डर को बनाते हुए। तो ये मैं यहाँ तक आ कर लेती हूँ कंप्लीट। ये देखिए इस तरह से बनाते हुए आप भी इसी तरह से बना लीजिए। तो ये मैं बना लेती हूँ, फिर मैं आपको आगे दिखाऊंगी। तो ये देखिए दो सिलाइयाँ हमने कंप्लीट कर दी हैं, यहाँ पे हम आ गए हैं। तो अब हम यहाँ से अपनी तीसरी सिलाई कंप्लीट जो है शुरुआत करेंगे। ये देखिए इस तरह से शुरू में हमारा उल्टा फंदा है, इसको हम उल्टा बनाएंगे, सीधा उल्टा। ये हमारे सीधे उल्टे का ही बॉर्डर है। ये देखिए इस तरह से हमारा ये दिखना शुरू हो गया है। ये देखिए अब इसी तरह से बनाते हुए हम इस सिलाई को यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे अपनी तीसरी सिलाई को। फिर हम यहाँ से और ये जो हमारा लास्ट वाला फंदा है यहाँ तक आने तक बना लेंगे। तो आप भी इसी तरह से बनाते जाइए, फिर आगे हम आपको बताएंगे। ये हम इस सिलाई को कंप्लीट करते हुए लास्ट में आ गए हैं और एक फंदा हमने यहाँ पे रख लिया है। ये देखिए इस तरह से ये हमारा फली वाला फंदा है, तो इसको हम इस तरह से डाल लेंगे। अब ये देखिए पीछे की साइड से हम दोनों सिलाइयों का एक एक फंदा लेंगे, ये वाला एक हम इसका लेंगे। ये देखिए दोनों में से हम एक फंदा बना लेंगे इस तरह से। तीनों फंदों को हम इस तरह से सिलाई से उतार देंगे। जो बीच वाला फंदा है इसको हम इस तरह से उठा लेंगे और इस वाले फंदे के ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। ये देखिए इस तरह से हमारी ये फली बन जाएगी। ये देखिए अब हम एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर एक फंदा उल्टा, फिर इसी तरह से हमने ये बॉर्डर बनाते हुए इस सिलाई को कंप्लीट कर लेना है। तो इसी तरह से हम इस सिलाई को यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे। ये तीन सिलाइयाँ हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ गए हम अपनी चौथी सिलाई पे। तो जो चौथी सिलाई है उसकी शुरुआत हम यहीं से करेंगे। तो ये देखिए इसी तरह से हम बॉर्डर बनाते हुए एक सीधा फंदा और एक उल्टा फंदा इस सिलाई को हम कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए इस तरह से इसको हम उल्टा और सीधा बनाते हुए इसको यहाँ से यहाँ तक और इस सिलाई को हम लास्ट वाले फंदा आने तक यहाँ तक हम बना लेंगे। तो आप भी इसी तरह से अपना बना लीजिए। तो ये मैं बना लेती हूँ, फिर मैं आगे आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए लास्ट में हम आ गए हैं और एक फंदा हमारा यहाँ पे ये देखिए इस तरह से हमने इस सिलाई के अंदर ले लिया है। ये देखिएगा अब पीछे की साइड से ये देखिए हमने जो बीच वाला फली वाला फंदा है एक हम इस साइड का लेंगे और एक हम इस साइड का लेंगे। अब ये देखिए दोनों में से इस तरह से एक फंदा निकाल लेंगे और तीनों फंदों को इस तरह से निकाल के बीच वाला फंदा हम इस तरह से सिलाई में उठा लेंगे और ये वाला फंदा इसके ऊपर से इस तरह से गिरा देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारी ये मोटी फली बन जाएगी जो कि हमारे गले की बीच की होती है। ये देखिए आगे हमने जैसे हमें उल्टा सीधा बनाना है बॉर्डर, वो हमने इसी तरह से बनाना है। तो ये देखिए इस तरह से उल्टा और सीधा बनाते हुए हम इस सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। हमारी चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ गए हम अपनी पांचवीं सिलाई पे। तो पांचवीं सिलाई भी हम इसी तरह से सीधा और उल्टा बनाते हुए फंदे को ये वाली सिलाई कंप्लीट करेंगे और ये वाली सिलाई हम लास्ट वाला फंदा रहने तक आ जाएंगे। उसके बाद हम आपको आगे दिखा देंगे। तो ये मैं बना लेती हूँ, फिर मैं आपको आगे दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस सिलाई को हमने कंप्लीट कर लिया है और लास्ट तक ये देखिए लास्ट वाला फंदा हमने इस तरह से इस सिलाई के अंदर ले लिया है। ये देखिएगा अब हम पीछे की साइड से दोनों तरफ से एक एक फंदा लेंगे जो हमारा बीच वाला फली का है। ये देखिए इस तरह से दोनों में से एक एक हमने फंदा ले लिया है सिलाइयों का। इस तरह से दोनों में से एक फंदा हम बना लेंगे। बीच वाला फंदा इस तरह से हम उठाएंगे और ये देखिए इसके ऊपर से इस तरह से हम गिरा देंगे। तो इस तरह से हम तीन फंदों का एक कर देंगे। आगे हमने इसी तरह से बनाना है, एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। तो ये देखिए इस तरह से ये हमारे गले की फली बन जाएगी। ये देखिएगा बहुत ही सुंदर से, ये देखिए अलग से ही दिखने लग जाती है हमारी ये। तो ये मैं कंप्लीट कर लेती हूँ यहाँ तक, उसके बाद मैं आपको आगे दिखाऊंगी। तो ये देखिए हमारी पांच सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ गए हम अपनी छठी सिलाई पे। तो छठी सिलाई भी हम इसी तरह से कंप्लीट कर लेंगे, सीधा और उल्टा बनाते हुए इस सिलाई को करेंगे। पहले तो हम बैक वाली को, फिर हम ये साइड वाली, तो ये जो हमारा लास्ट वाला फंदा है इसको छोड़ के हम यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे। तो ये मैं छठी सिलाई जो है ये मैं यहाँ तक कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं उसके बाद आगे आपको दिखाऊंगी।
तो ये देखिए हम लास्ट वाले फंदे तक आ गए हैं। अब हमें ये वाला फंदा इस सिलाई में इस तरह से लेंगे और बैक साइड से ये देखिए दोनों सिलाइयों का एक एक फंदा हम उठाएंगे और एक फंदा बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से, और बीच वाला फंदा जो है इसको हम उठा लेंगे। अब ये वाला फंदा उठाएंगे और इसके ऊपर से इस तरह से गिरा देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारी ये फली बन जाएगी। आगे हम जैसे हमने ये बॉर्डर बना रखा है ये हमने इसी तरह से बना के कंप्लीट कर लेना है। तो इस सिलाई को मैं बना के कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको आगे दिखाऊंगी। तो ये देखिए छः सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हम इस ये हमारा जो गला है वो भी हमारा तैयार हो चुका है। तो अब हम इन सारे फंदों को बंद कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से आएंगे, एक फंदा हम उल्टा है तो उल्टा ही बनाएंगे। ये देखिए सीधा है तो हम सीधा बनाएंगे। अब हम इस तरह से ये फंदा उठाएंगे और इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। तो ये हमारा एक फंदा ये देखिए घट गया है, यानी कि बंद हो गया है। अब हम धाग धागे को आगे करेंगे और ये देखिए फिर ये वाला उठाएंगे और इस तरह से इसके ऊपर से गिरा देंगे। धागे को हम पीछे करेंगे, इस फंदे को हम सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिर हम इसके ऊपर से इसे गिरा देंगे। इस तरह से अगर हम बंद करेंगे तो ये बहुत ही सुंदर सी हमारी चैन बन के आती है। ये देखिएगा सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा बन जाता है ये हमारा फंदा। ये देखिए उल्टा है तो हम उल्टा ही बनाएंगे, सीधा है तो हम सीधा ही बनाएंगे। इस तरह से हम सारे फंदे बंद कर देंगे। ये देखिए इस तरह से आप इसी तरह से धीरे धीरे से अपने फंदों को बंद कर लीजिए, सीधे पे सीधा बनाते हुए और उल्टे पे उल्टा बनाते हुए। तो मैं एक बार आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से हमारी ये चैन बनती है। तो ये हमारा सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा आ जाता है। बहुत ही सुंदर सा लगता है ये हमारा, बिल्कुल पतले पतले सी हमारे ऊपर से ये चैन बन के आती है। तो ये देखिए गला जो हमारा बंद होता है बहुत ही सुंदर लगता है। तो मैं इसी तरह से इसको इन पीछे वाले जो फंदे हैं इनको मैं बंद कर लेती हूँ, फिर मैं आपको आगे दिखाऊंगी। आप भी इसी तरह से बंद कर लीजिए। तो ये देखिए पीछे वाली साइड को हमने बंद कर दिया है, ये देख लीजिए। अब हम ये जो साइड वाली है इसको बंद करेंगे, इसी तरह से हम इसको बंद करेंगे। ये देखिए उल्टे पे उल्टा बनाएंगे और सीधे पे सीधा बनाएंगे इस तरह से। ये देखिए इसी तरह से धीरे धीरे से आप भी अपने बंद कर लीजिए। तो ये मैं यहाँ के भी बंद कर लेती हूँ, ये यहाँ के फली तक आने तक यहाँ पे आके मैं आपको आगे दिखाऊंगी, तब तक मैं ये बना लेती हूँ, आप भी अपना बना लीजिए। तो ये देखिए लास्ट का फंदा हमने रख लिया है। अब हम इसको इस तरह से ले आएंगे, ये देखिए, और ये वाला फंदा हम इस सिलाई में इस तरह से ले लेंगे, इस सिलाई को यहाँ से हटा देंगे। अब ये देखिए फली को हमने इसी तरह से बनाना जैसे हम पहले बना रहे थे, इसी तरह से एक हमने इस सिलाई का लेना है फंदा और एक इस सिलाई का लेना है। दोनों को हमने ये देखिए दोनों में से हमने एक फंदा बना लेना है। बीच वाला फंदा उठाएंगे और ये जो हमारा फंदा है एक, ये देखिए इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे, ये देखिए इस तरह से। अब हम इस फंदे को इस तरह से सीधा बना लेंगे और ये देखिए इस तरह से हम बंद कर देंगे। आगे का भी हमारा सीधा फंदा है तो इसको भी हम इस तरह से बंद कर देंगे, ये देखिए। तो इसी तरह से हम ये हमारी एक सिलाई रहती है, इसके और फंदे बंद कर लेंगे उल्टा सीधा बनाते हुए। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये, ये देखिएगा कितनी सुंदर से हमारी ये फली बन के तैयार हो गई है। तो ये वाला भी मैं जो फंदे हैं ये बंद करके आपको बाद में दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से हमारा जो गला है वो बन के तैयार हो चुका है। देख लीजिए कितना सुंदर सा, कितना प्यारा सा हमारा ये गला बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल छोटा सा। ये देख लीजिए बहुत ही सुंदर लग रहा है हमारा ये। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो में, और अगली वीडियो में मैं आपको ये जो हमारे मोड़े हैं इनमें कितने फंदे उठाने हैं और ये कितने बनाने हैं ये मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.